SBI personal loan. दोस्तों, आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से Online अप्लाई करके घर बैठे personal loan कैसे ले सकते हैं? SBI से personal loan लेने के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है और किन किन टर्म्स एंड कंडीशंस को फॉलो करके आप SBI से personal loan लेने के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। SBI से आपको मैक्सिमम कितने रुपए तक का Loan अमाउंट मिल सकता है और उस Loan अमाउंट पे इंटरेस्ट कितने परसेंट का लगाया जाएगा, Loan अमाउंट वापस करने के लिए आपको कितने महीनों का समय मिलता है और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इस personal loan को लेने के बाद आपको कौन-कौन से एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने होते हैं। इन सारी बातों को हम लोग इस video में जानेंगे, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि SBI में personal loan के भी कुछ टाइप्स होते हैं, जैसे कि SBI pension loan, SBI express credit, loans against securities, SBI quick personal loan, इसी तरह के और भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं। तो इस video में हम लोग SBI express credit personal loan के बारे में जानेंगे। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग SBI express credit personal loan के कुछ बेनिफिट्स के बारे में जान लेते हैं। इसका जो सबसे पहला बेनिफिट है वो ये है कि इसके तहत आप मैक्सिमम 20 लाख रुपए तक का Loan अमाउंट ले सकते हो और इस Loan अमाउंट पे जो इंटरेस्ट लगाया जाता है, अगर आप वही Loan अमाउंट किसी दूसरे बैंक से लेते हो तो वहां पे जितना इंटरेस्ट लगाया जाता है उसके मुताबिक SBI में बहुत ही कम इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है। साथ में यहाँ पे प्रोसेसिंग फी भी बहुत कम का देना होता है, डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे आपको बहुत ही कम देना होता है, साथ में हिडन कॉस्ट यानी कि एक्स्ट्रा चार्जेस जो होते हैं वो यहाँ पे ना के बराबर देने होते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, यहाँ पे आपको गारंटर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। यानी कि आपको पता होगा अगर आप किसी बैंक से personal loan लेते हैं तो वहाँ पे आपको गारंटर की ज़रूरत होती है, यानी कि आपको वहाँ पे अपनी कोई महंगी चीज़ का कागज़ देना होता है, जैसे कि ज़मीन, घर, इन सब का कुछ कागज़ देना होता है, उसके बेसिस पे आपको Loan मिलता है। अन्यथा वहाँ पे कोई व्यक्ति को गारंटर बनाना होता है ताकि अगर आप वहाँ पे Loan नहीं चुका पाएँ तो बैंक आपके उस प्रोडक्ट को सेल करके अपना Loan चुकता कर ले, अन्यथा वो जो व्यक्ति गारंटर बने हैं उन्हें वहाँ पे Loan अमाउंट पे करना होगा। तो यहाँ पे गारंटर की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो ये कुछ बेनिफिट्स हैं दोस्तों। अब बात आती है कि इस SBI express credit के तहत किन किन लोगों को Loan मिल सकता है, इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो भी व्यक्ति इसके तहत Loan लेना चाहते हैं उनका मिनिमम एज 18 इयर्स का होना चाहिए और साथ में यहाँ पे आप personal loan ले रहे हैं तो आपका सिबिल स्कोर भी अच्छा होना चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप पहले उसे सॉल्व कर लीजिए, अगर ख़राब है तो आप उसे इम्प्रूव कर लीजिए, उसके बाद आप Loan के लिए अप्लाई कीजिए, क्योंकि अगर आपका सिबिल स्कोर ख़राब है तो यहाँ पे कंफर्म है कि आपको Loan अमाउंट नहीं मिलेगा। तो अगर आपको सिबिल स्कोर के बारे में ज़्यादा नहीं पता है तो मैं आपको सिबिल स्कोर का एक डेडिकेटेड video का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन पे दे दूंगा, वहां से जाकर के आप सिबिल स्कोर के बारे में सारी चीज़ें जान सकते हैं और अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो आप उसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिबिल स्कोर आपको देख लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो SBI express credit loan का बैनर दिया हुआ है इसके वेबसाइट पे, उसके ऊपर में ही लिखा हुआ है loan to salaried employee having salary account with SBI।
यानी कि ये Loan सिर्फ वैसे व्यक्ति को मिलेगा जो जॉब करते हो और साथ में उनका जो सैलरी अकाउंट है वो SBI में होना चाहिए, तभी आपको Loan मिल सकता है। जिनका सैलरी अकाउंट SBI में नहीं है या फिर जो जॉब नहीं करते हैं उनको Loan कैसे मिलेगा ये मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे दोस्तों ये कंडीशन है। दूसरा कंडीशन ये है कि जो जॉब करते हैं उनका इनकम मिनिमम यानी कि कम से कम पंद्रह हज़ार रुपये तक होना चाहिए या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए, तभी उन्हें ये SBI express credit loan मिल सकता है। साथ में दोस्तों यहाँ पे E M I by N M I ratio fifty percent से कम होना चाहिए। यानी कि इसका मतलब ये है कि जैसे कि अगर आपका इनकम फिफ्टी थाउजेंड का है तो आप अगर पहले से कोई Loan लिए हुए हैं या फिर कोई प्रोडक्ट ई एम आई पे लिए हुए हैं तो वो टोटल ई एम आई अमाउंट जोड़ करके पच्चीस हज़ार रुपये से कम होना चाहिए, यानी कि फिफ्टी परसेंट से कम होने चाहिए, तभी यहाँ पे आपको S B I express credit personal loan के तहत Loan मिल पाएगा। तो ये कुछ कंडीशंस हैं दोस्तों। अब बात आती है डॉक्यूमेंट की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको बहुत ही कम डॉक्यूमेंट देना होता है, क्योंकि आपको जब आप इस Loan को अप्लाई करोगे तो यहाँ पे आपको सैलरी अकाउंट का डिटेल देना पड़ेगा, और अगर आपका पहले से इस बैंक में अकाउंट है तो आप तो सारा डॉक्यूमेंट पहले से दे चुके हैं, तो आपको इसीलिए यहाँ पे बहुत ही कम डॉक्यूमेंट देना होता है। तो अब बात आती है कि यहाँ पे आप इस S B I express credit personal loan के तहत मैक्सिमम और मिनिमम कितने अमाउंट तक का Loan ले सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों personal loan भी दो टाइप के होते हैं, पहला होता है टर्म Loan और दूसरा होता है ओवरड्राफ्ट Loan. तो अगर आप टर्म Loan लेते हैं तो आपको यहाँ पे मिनिमम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का Loan लेना पड़ेगा। वहीं अगर आप मैक्सिमम Loan अमाउंट जानना चाहते हैं तो वो होता है ट्वेंटी लाख का, यानी कि बीस लाख रुपए तक का Loan आप इसके तहत ले सकते हैं। साथ में दोस्तों अगर बात करें ओवरड्राफ्ट Loan की, तो ये ओवरड्राफ्ट Loan क्या होता है? ओवरड्राफ्ट Loan में क्या होता है दोस्तों कि जैसे कि आप Loan लिए पाँच लाख रुपए का और बीच में कहीं से आपके पास पैसे आए, एक्स्ट्रा पैसे हैं जो कि आपके पास रखे हुए हैं, तो आप उस पैसे को अगर बैंक में जमा करवा देते हो तो वहां पे जो ब्याज लगना था वो टोटल अमाउंट पे नहीं, जितना आप जमा करवाए हो उसके बाद जो बाकी बचता है Loan अमाउंट उस पे लगेगा, यानी कि आपको ब्याज कम देना पड़ता है। तो अगर आपको ओवरड्राफ्ट Loan अमाउंट की फैसिलिटी मिलती है तो वैसे कंडीशन में आपको मिनिमम पाँच लाख रुपए तक का Loan लेना होगा और मैक्सिमम बीस लाख रुपए इसमें भी होता है। यहाँ पे दोस्तों आपका जो मंथली इनकम होता है उसका चौबीस गुना तक का ही Loan ज़्यादातर लोगों को मिल पाता है, बहुत कम लोग इससे ज़्यादा Loan ले पाते हैं। तो अब बात आती है कि यहाँ पे Loan अमाउंट जो आप लिए हैं उसे वापस करने के लिए आपको कितना समय मिलेगा और Loan अमाउंट आप वापस कैसे कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे आप चाहे टर्म Loan लीजिए या फिर ओवरड्राफ्ट Loan लीजिए, दोनों टाइप्स के Loan में आपको मिनिमम छः महीने का समय मिलता है Loan अमाउंट वापस करने के लिए और मैक्सिमम छः साल यानी कि बहत्तर महीने तक का समय मिल सकता है आपको Loan अमाउंट को बैंक को रिटर्न करने के लिए। तो आप रिटर्न कैसे करोगे बैंक को पैसे? यहाँ पे क्या आपको मैनुअली बैंक जाकर के जमा करना होता है? नहीं दोस्तों, अगर आप चाहते हैं तो आप जो सैलरी अकाउंट का डिटेल दिए हैं, Loan लेते समय जो आप सैलरी अकाउंट का डिटेल दीजिएगा, उस सैलरी अकाउंट से ही हर एक महीने आपका ई एम आई अमाउंट यानी कि जो आपका मंथली इंस्टॉलमेंट अमाउंट बना है वो इंस्टॉलमेंट अमाउंट प्रत्येक मंथ आपके सैलरी अकाउंट से ऑटोमेटिक डिडक्ट हो जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना पड़ेगा।
तो इस तरह से दोस्तों आपका रीपेमेंट कंप्लीट हो जाता है। तो अब बात आती है कि इस Loan को आप Online अप्लाई कैसे करेंगे। अगर आप ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तब तो आप बहुत ही आसानी से नॉर्मली बैंक जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर आप Online अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास मेनली दो ऑप्शन होते हैं। पहला होता है कि आप Sbi के ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। तो वहां पे दोस्तों जिस वेब पेज से इस Loan को डायरेक्टली अप्लाई किया जाता है उस वेब पेज का डायरेक्ट लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिस पे कि क्लिक करके आप डायरेक्ट उस वेब पेज पे चले जाइए और वहां पे आपको कुछ सिंपल स्टेप्स पूरे करने होते हैं। आपको कुछ अकाउंट नंबर, नेम वगैरह यानी कि कुछ Personal डिटेल फिल करना होता है और आपका Loan अप्लाई हो जाता है। और दूसरा तरीका है दोस्तों योनो एप्लीकेशन का। तो योनो में दोस्तों आपको क्या करना होता है कि प्ले स्टोर से सबसे पहले आपको योनो डाउनलोड करना पड़ेगा, फिर आपको उसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा अगर आप नहीं किए हैं तो। और रजिस्टर होने के बाद दोस्तों सिंपली वहां पे आपको लेफ्ट अपर कॉर्नर में जो थ्री लाइंस होते हैं उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही आपके सामने Loan का एक ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। तब यहाँ पे SBI एक्सप्रेस क्रेडिट का एक ऑप्शन आ जाएगा, उस पर आपको क्लिक करके Loan को अप्लाई करने के पेज पे चले जाना है। वहां आपको फिर से एलिजिबिलिटी, डॉक्यूमेंटेशन ये सारी चीजें बताई जाएगी और फिर आपको अप्लाई now का एक बटन मिलेगा, जहां से कि आप SBI express credit personal loan को अप्लाई कर सकते हैं। तो वहां से दोस्तों आप अप्लाई कर लीजिए। अप्लाई करने के बाद कुछ समय या फिर कुछ दिन के बाद, जैसा भी अभी बैंक का सर्विस चल रहा होगा उसके हिसाब से बैंक की तरफ से कॉल आएगा। वो आपसे कुछ डिटेल पूछेंगे, आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेंगे और उसके बाद दोस्तों अगर आप एलिजिबल होंगे तो बहुत ही कम समय में आपको आपका Loan अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। और फिर दोस्तों आप उस Loan अमाउंट को कहीं भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बैंक को कुछ भी नहीं बताना होता है कि आप उस Loan अमाउंट को कहाँ यूज कीजिएगा या फिर कैसे यूज कीजिएगा, क्योंकि ये personal loan है। तो इस तरह से दोस्तों आपको Loan मिल जाएगा और आप उस Loan अमाउंट को यूज कर पाएंगे। तो अब बात आती है कि इस Loan अमाउंट में कौन-कौन से एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने होते हैं। दोस्तों एक्स्ट्रा चार्जेस हमने video में नहीं बताया है। एक्स्ट्रा चार्जेस आपको इस video का जो कमेंट सेक्शन है उसमें टॉप कमेंट में आपको एक्स्ट्रा चार्जेस का पूरा लिस्ट दिया हुआ है, वहां से जाकर के आप जान सकते हैं कि इस personal loan में आपको कौन-कौन से एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने होते हैं। तो अब बात आती है कि जिनका सैलरी अकाउंट SBI के साथ मेंटेन नहीं होता है वो यहाँ से personal loan कैसे ले सकते हैं। दोस्तों जब मैं Loan टाइप्स के बारे में बता रहा था तो वहां पे एक SBI quick personal loan का भी ऑप्शन था। तो ये जो SBI quick personal loan है दोस्तों, ये सिर्फ वैसे लोगों को ही दिया जाता है जिनका सैलरी अकाउंट SBI के साथ मेंटेन नहीं किया जा रहा हो, किसी दूसरे बैंक में हो। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पे video बनाऊं, इसके अलावा अगर आप किसी दूसरे Loan टाइप पे, यानी कि वैसे लोग जो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या फिर वैसे लोग जो कुछ नहीं करते हैं उनको कैसे Loan मिलेगा, कितना इंटरेस्ट लगेगा, इस तरह का video चाहते हैं तो आप इस video के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। जिस टाइप के कमेंट ज़्यादा आएंगे उस टाइप के video बना करके मैं अपने चैनल पे जल्द अपलोड करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो आप इस video को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको इस video में कुछ भी खराब लगा हो तो आप इसी video के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम अपने आने वाले वीडियोस में सुधार ला सकें।